तो आज हम आपके लिए लेकर आए हैं दुनिया के कुछ खास और यूसफुल गैजेट्स जिने आप चाओ हो तो एमेजोन या फिर आनलाइन स्टोर से पर्चेस कर सकते हो तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को करके सब्सक्राइब बाजू में आने वाले बेल आइकॉन को भी आल पर रखें ताकि फीचर में आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन आपको मिलती रहे और फी गाईज वो ऐसे तो मार्केट में शूस काफी तरह के अवेलेबल होते हैं जो कि अलग अलग कलर्स और पैटरंस में देखने को मिल जाते हैं लेकिन अब आप देखने वाले हैं एक ऐसे अट्रैक्टिव और स्मार्ट शूस जिने पहन कर आप बाजार में जाएंगे तो लोगों की नजर बस आपके इन शूस पर ही होगी क्यूंकि शूस के बेस पर आपको मल्टी कलर LED लाइट्स देखने को मिल जाते हैं जो कि इन शूस के अट्रैक्शन का एक मेन हिस्सा होता है और अब बात कर लेते हैं इसमें इन बिल्ट हुए काफिस सारे फीचर्स के बारे में तो पहले तो आप इन शूस को अपने मुबैल से कनेक्ट कर सकते हैं जिसका फाइदा ये होगा कि आप इन शूस में लगे हुए LED लाइट्स को कस्टमाइज कर सकेंगे वो भी 16 मिलेन अलग-अलग कलर्स में और आपको इसके अप्लिकिशन में कुछ लाइट इफेक्ट भी देखने को मिल जाते हैं जिनने आप आसान इसे स्विच कर सकते हो और इसमें खास बात ये होती है कि इन शूस में मोशन सेंसर्स इन बिल्ट होते हैं जिनका इस्तिमाल करके आप म्यूजिक को क्रेट कर सकते हैं वो भी शूस को जमीन पर कुछ इस तरह से टैप करके तो हमारे प्यारे सब्सक्राइबर्स आपको इस शूस कैसे लगे हमें कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा आइपर कोर गाइज वैसे तो बाइसिकल का इस्तिमाल करने के दो फाइदे होते हैं एक है अपनी बॉड़ी को फिट रखने के लिए और दूसरा ट्राफिक से बचने के लिए तो इन ही दो सिचुएशन में हम बाइसिकल का इस्तिमाल करते हैं लेकिन जब आपको कही दूर ट्राफिक को पास करके आफिस को जाना पड़ता है तो आपको बाइसिकल का इस्तिमाल करना पड़ता है जिसके पैडल्स को मार के आपके पैर दुखने लग जाते हैं लेकिन अब आपके पैर बिल्कुल भी नहीं दुखेंगे क्यूंकि आप अपने बाइसिकल के पीछे के वील को निकाल लेना है और आपको इस जगह पर इस इलेक्ट्रिकल वील को भी फिट कर देना है कुछ इस तरह से और साथ यापको इसके वील में इसके साथ आने वाले बैटरे को फिट करके उसके कवर को भी फिट कर देना है जिसके बाद आतिसाथ Bluetooth application का भी feature होता है जिसका इस्तिमाल करके आप अपने सफर को आसान बना सकते हैं Power Up 3.0 इस paper plane को तो आप जानते ही होंगे जिसे हम बच्पन में paper से plane को बना कर हवा में उड़ा कर काफी मज़े लेते थे जो थोड़ा सा दूर जाकर जमीन पर गिर जाता था तो इसी concept के साथ इस paper plane को अपडेट किया गया है जो आसमान में काफी देर तक उड़ता ही रहता है क्यूंकि इसमें एक powerful motor और propellers लगे होते हैं जिसे कि airplane हवा में उड़ता है लेकिन इस plane के inventor ने electric plane को तो invent करी ही लिया था लेकिन जब उन्हें ने इस plane को अपने दोस्त को दिखाया तो उनके दोस्त ने inventor को challenge किया कि इस plane को remote control में बना कर दिखाओ जिसके बाद इन्वेंटर ने चैलेंज को एक्सेप्ट कर लिया और इस प्लेन को रिमोट कंट्रोल में तब्दिल करने में सक्सेस्फुल हो गए जिसे आप अपने स्मार्टफोन से कंट्रोल कर सकते हैं और इस प्लेन कंट्रोल बना होता है हाई कॉलिटी वाली पेपर से जो अगर कहीं गिरता है तो भी यह तूटेगा नहीं और इसकी बैटरी लेफ भी आपको लगबग 25 मिनट फुल चार्ज में आपको 10 मिनट की फ्लाइंग टैम प्रवाइड करती है जिसे आप डिस्चार्ज होने पर इजिली फिर से रिचार्ज करके यूज में ले सकते हैं गोमर गाइस गोमर दुनिया का पहला सौफ्ट हैंड और स्मार्ट रोबोट है जो आपके छोटे मोटे कामों में आपको मदद करता है कुछ इस तरह से और आप इसे अपने मोबाइल से भी कनेक्ट कर सकते हैं जिसका फाइदा ये होता है कि आप इस रोबोट की रियल टाम एक्टिविटी को अपने मोबाइल में लाइव वीडियो देख सकते हैं और साथी आप इस रोबोट को देखने के साथी साथ आप इसे कंट्रोल भी कर सकते हैं वो भी अपने स्मार्टफोन की तुरू और एर रोबोट इतना इंटेलिजन्ट होता है कि एर रोबोट आपके साथ as a friend की तरह भी behave करता है क्योंकि इसमें काफी सारे स्मार्ट सेंसर्स इन बिल्ट होते हैं जिसकी ये रोबोट आपके friend को हाथ भी मिला सकता है और साथी इसमें और भी काफी सारे स्मार्ट फीचर्स इन बिल्ट होते हैं जैसी की play by himself, challenge gamer with cubes और AR games जिसका इस्तिमाल करके आप काफी इंटेटेन हो सकते हैं WT2 translator तो guys, screen पर दिख रहे earphones कोई music सुनाने वाली earphones नहीं यानि कि ये earphones language translator होते हैं जो दुनिया के किसी भी language को easily translate कर लेते हैं क्योंकि अगर आप अलग-अलग countries में travel करते हैं तो आपको वहां की language को समझने में काफी दिक्कत होती है तो इसी situation को ध्यान में रखते हुए इस थास real-time translator earphone को invent किया गया है जिसे इस्तिमाल करना भी काफी आसान होता है आपको simply अपने mobile में इसके official application को install कर देना है जिसके बाद आपको इसके application में input और output language को select कर देना है जिसके बाद आप इस एक earpiece को अपने कान में दाल कर और दूसरे earpiece को अपने opponent के कान में दाल देना है जिसके बाद आपको उसकी language आपको translate होकर सुनाई देती है और आपके opponent को आपकी language translate होकर सुनाई देती है तो अगर आप अलग अलग कंट्रीज में ट्रैवल करते हैं तो आपके पास WT2 ट्रांसलेटर ज़रूर होना चाहिए तो आज की वीडियो आपको कैसी लेगी हमें कॉमेंट करके बताना ना भूले और साती अगर आपको वीडियो पसंद आच चुकी है तो उसे लाइक और शेर भी कर दीजे अगर आप अमारे चैनल के नए विजिटर हैं तो चैनल को करके सब्सक्राइब आजू मेंने वले बैल आइकॉन को भी आल पर रखें ताकि फीचर मेंने वली वीडियो उसकी नोटिफिकिशन आपको मिलती रहे तो फिर मिलते हैं अगरे वीडियो के साथ अब तक के लिए टेक केर